परिचय शर्मीला हमने अपने पिछली चर्चा में प्लेटी हेलमिंथीज, एसके हेलमिंथीज, एनिलीडा, और्थोपोडा, मॉलस्का और एकाइनो डर्मेटा के लक्षनों का अध्येन किया था हाँ, अब हम हैमिकाडेट, रज्युकी, कशेरुकी, साइक्लोस्टोमेटा, कॉंड्रिक्थीज, औस्टिक्थीज, उभैचर, सरीसरप, पक्षिवर्ग, एवं इस्तंधारियों के लक्षनों की चर्चा करने जा रहे हैं उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हैमिकाडेट, रज्युकी, कशेरुकी, साइक्लोस्टोमेटा, कॉंड्रिक्थीज, औस्टिक्थीज, उभैचर, सरीसरप, पक्षिवर्ग, एवं स्तंधारियों के विभन लक्षनों को समझेंगे वर्की करन का इधिहास हैमिकाडेटा क्रिमी के समान समुद्री जीवों का एक छोटा समू है, जिनका संगटन अंग तंदरिस्तर का होता है ये सब तुई पाश्व रूप से समिमित त्रिकोर की तथा प्रागोही प्राणी हैं, इनका शरीर बेलनकार तथा अग्रिशुंड कॉलर एवं लंबे वक्ष में विभाजित होता है इनका परी संचरन तंत्र खुले प्रकार का होता है, श्वसन कलों द्वारा होता है, श्वंड ग्रंथी इनके उच्सरजी अंग हैं, इनमें नर एवं मादा अलग-अलग होते हैं, निशेचन पाहे होता है, परिवर्थन अप्रत्यक्ष होता है उधारण, बैले नौक लोसस एवं सेको ग्लोसस संग रज्जुकी यानि कादेटा संग रज्जुकी यानि कादेटा से संबंदेत प्राणियों की पहचान प्रिष्ट रज्जु, प्रिष्ट खोकली, तंत्रिका रज्जु और युगमित ग्रस्नी कलों छित्रों की उपस्तिती racti है ये दूई पाश्वता सम्मेती त्री कोर की तथा प्रागोही प्राणी हैं इनमें अंग तंत्र इस्तर का संगठन पाया जाता है इनमें एक गुदा पश्च पुच तथा बंद परी संचरन तंत्र होता है संग कारडेटा को तीन उपसंगों में विभाजित किया गया है उपसंग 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 केवल लारवा की पूँच में पाय जाती है उधारण एस्कीटिया, सालपा, डोलियोलम सिफेलो का डेटा में ये सिर से पुछ शित्र तक फैली रहती है और जीवन के अंध तक बनी रहती है। उधारण, ब्रेंकी उस्टोमा यानी एमफी ओक्सस या लेसलेट। कशेरूकी कशेरूकी के सदस्यों में भ्रूणिये आवस्था के दौरान प्रिष्ट रज्जू पाही जाती है। व्यस्क आवस्था में प्रिष्ट रज्जू उपास्थिल अत्वा अस्थिल मेरुदंड में परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार सभी कशेरूकी रजुकी होते हैं, लेकिन सभी रजुकी कशेरूकी नहीं होते हैं। कशेरूकी में दो, तीन या चार प्रकोष्ट वाला पीशिये अधर हिर्दय होता है। व्रिक उत्सर्जन एवं जल संतलन का कारे करते हैं, तथा युकमित उपांग होते हैं, जो पंखिया पाध हो सकते हैं। उधारन मकडी, माईट, कीट, क्रिमी, मचली, उभैचर, सरी सिर्प, पक्षी एवं स्तन्धारी। वर्ग साइकलोस्टोमेटा के सभी प्राणे कुछ मचलीयों के बाहे पर जीवी होते हैं। वृत्ताकार मुख होता है। इनके शरीर में शल्क तथा युगमित पंखों का अभाव होता है। कपाल तथा मेरुदंड उपास्थिल होती है, परी संचरन तंत्र बंद प्रकार का होता है। साई क्लोस्टोम समुद्री होते हैं, किन्तु अंडे देने के लिए अलवणीय जल में प्रवास करते हैं। अंडे देने के कुछ दिन के बाद वे मर जाते हैं। इसके लार्वा कायंतरन के बाद समुद्र में लड़ जाते हैं। वो धारण पेट्रो माईजॉन यानि लैम्प्रे तथा मिक्सीन यानि हैक फिश कौन्री किथीच कौन्री किथीच धारा रेखिये शरीर वाले समुदरी प्राणी हैं और इनका अंतहक गंकाल उपास्थिल है ये असमतापी प्राणी हैं अर्था इन में अपने शरीर का तापमान नियंतरित करने की इक्षमता की कमी होती है प्रिष्ट रज्जू चरस्थाई होती है, मुख अधर पर इस्थित होता है, दाद रुपांतरित पटाब शल्क होते हैं, जो पीजे की ओर मुड़े होते हैं इनके जबडे बहुत शक्तिशाली होते हैं, ये प्राणी पर भख्षी होते हैं क्लॉम चिद्र अलग-अलग होते हैं, तथा प्रच्छत या क्लॉम आच्छादन से धके नहीं होते हैं, तवचा कठोर, सुक्ष्म पट्टाब, शल्क युग्द होती है वायकोष्ट की अनुपस्तिती के कारण ये डूबने से बचने के लिए लगतार तैड़ते रहते हैं हिरदय दो प्रकोष्ट, एक अलिंद तथा एक निलयवाला होता है इनमें से कुछ में विद्द अंग यानी टारपीडो होते हैं और कुछ में विश्दंत यानी ट्राइगोन होते हैं नर्तथा मादा अलग-अलग होते हैं नर्मेश रोणी पंक में आलिंगक होते हैं इनमें निशेच्वन आंतरिक होता है और अधिकांज जरायूज होते हैं। उधारण स्कोलियोडॉण यानि कुत्ता मचली, तिस्टिस यानि आरा मचली, कारकेरोडॉण यानि विशाल सफेद शार्क और ट्राइगोन यानि दंजरे। आस्टीक थीच आस्टीक थीच वर्ग की मचलियां लम्णियें तथा अलम्णियें दोनों प्रकार के जल में पाई जाती हैं। इनका अंता कंकाल अस्थिल, शरीर, धारा रेकित, मुख अधिकांशता, अंतस्त होता है। ये सभी असमतापी प्राणी होते हैं। इनमें चार जोड़ी कलोम होते हैं, जो दोनों और प्रच्छे से ढखे रहते हैं। तवचा साइकलोईट यानि टीनोयट शल्क से ढखी रहती है। इनमें वायुकोश उपस्दित होता है, जो उत्पलावर में सहायक है। हिरदय दो प्रकोश्ट वाला यानि एक अलिंद और एक निलै वाला होता है। निशेचन प्राया बाहे होता है। नर तथा मादा अलग अलग होते हैं। ये अधिकांशता अंटच होते हैं और परिवर्थन प्रतक्ष्य होता है। उधारण समुद्री एक्सोसिटम यानि उडन मचली, हिपोकैंपस यानि समुद्री घोडा। अलवणियें, लेवियो यानि रोहू, कादला यानि कतला, क्लेरियस यानि मांगोर। अक्वोरियम, बेटा यानि फाइटिंग फिश, पैट्रोफाइलम यानि एंजल फिश। उभैचार यानि एमफीबिया। उभैचार जल तथा इस्थल दोनों में रह सकते हैं। इनमें अधिकांश में दो जोडी पैर होते हैं। शरीर सीर तथा धड़ में विभाजित होता है। कुछ में पूँच उपस्तित होती है। उभैचार की तौचा नम और शल्क रहित होती है। ये असमतापी प्राणी हैं। इनमें नेत्र पलक वाले होते हैं। कण की जखा कण पठल पाये जाता है। आहार नाल, मोतराशय तथा जननपत्थ एक कोष्ट में खुलते हैं। जिसे अवसकर कहते हैं जो बाहर खुलता है। नवोदित उभैचर मचली की तरह क्रूम दौरा सांस लेते हैं। वैसक उभैचर फेपडे तथा तथा तवचा से सांस लेते हैं। फेरदे तीन प्रकोष्ट दो अलिंद तथा एक निलैवाला होता है। नर तथा मादा अलग-अलग होते हैं। निशेचन बाहे होता है, ये अंडज होते हैं। तथा विकास प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष होता है। उधारण बूफो यानि तूड, राना यानि मेडक, हाईला यानि विरिक्ष मेडक, सलेमेंड्रा यानि सलेमेंड्रा, एक्विती ओफिस यानि पाद रहित उभैजर. सरीश्रिप यानि रेप्टिडिया सरीश्रिप नाम प्राणियों के रहिंगने या सरक्षनी के द्वारा गमन करने के कारण है. सरीश्रिप विबिने चालों में कदी कर सकते हैं. ये गर्म, शुष्क रेगिस्तान तथा गर्म, नम उश्रकटी बंधिये वर्शावनों में रहते हैं. ये सब अधिकांश्ता इस्थलिय प्राणी हैं और जिनका शरीर शुष्क एवं श्रंगित तौचा बाहे तौचिये शल्क या प्राशल्क से धका रहता है. सरीश्रिप असमतापी प्राणे होते हैं. साप तथा छिपकली अपनी शल्क को तौचिये केंजल के रूप में छोड़ते हैं. सरीश्रिप में बाहे कन छिद्र नहीं पाय जाते हैं. कन पठल बाहे कान का प्रतिनिधिद्व करता है. दो जोड़ी पाद उबस्तित हो सकते हैं. हिर्दय प्राया तीन प्रकोष्ट का होता है, लेकिन मगर्मच में चार प्रकोष्ट का होता है. लिंक अलग-अलग होते हैं, निशेचन अंतरिक होता है, ये सब अंडच होते हैं, और परिवर्धन प्रतक्ष होता है. उधारण एवीज यानि पक्षी लगबग 9000 प्रकार के पक्षी हैं पक्षी वे कशेरू की होते हैं जिन में पंक पाए जाते हैं तथा वे पिच्छ से ढगे रहते हैं ये समतापी होते हैं पक्षी का कंकाल भार में बहुत हलका होता है इससे उड़ने में असमर्त शितर मुर्ग पक्षीयों को छोड़कर उन्हें उड़ने में साहिता मिलती है ये सब अधिकांश्ता इस्थलिये प्राने हैं और जिनका शरीर शुष्क एवं श्रंगित तवचा बाहे तवची शल्क या प्रशल्क से ढगा रहता है तवचा शुष्क होती है पुच के अधार परिस्थित तेल ग्रंथी को छोड़कर कोई और तवचा ग्रंथी नहीं पाय जाती है अंता कंकाल पूरी तरह से अस्थिल होता है और लंबी अस्थियां खोकली तथा वायकोश वाली होती है अगरपाद रुपांत रिथो कर पंक बनाते हैं पश्च बाद में समानिता शलक होते हैं और चलने, तैडने तथा पेड़ों की शाखाओं को पकड़ने के लिए रुपांत रिथ होते हैं पक्षियों के पाजन पत में अतरिक्त प्रकोश्थ क्रॉप तथा पीशुणी होती हैं फिरदय पूर्ण चार प्रकोश्थ का बना होता है श्वसन फेपड़ों के द्वारा होता है पायुकोश फेपड़ों से जुड़कर साहयक श्वसन अंग बनाते हैं लिंग अलग-अलग होते हैं निशेचन आंतरिक होता है ये अंडच होते हैं और परिवर्धन प्रतक्ष होता है। पक्षी कठोर कवच वाले अंड़े देते हैं जिन्हें वे अपने घोसले में सेते हैं। उधारण, काफ्स यानि कववा, कोलुम्बा यानि कपोथ, सिटिकुला यानि तोता, स्टियो यानि ओस्टिच, पैवो यानि मोर, एटिनोडाइडिस यानि पैग्विन और निफ्रों यानि गिध्ध। स्टन्धारी यानि मेमेलिया इनमें दूद उत्पन करने वाली स्टन्ग्रंथी होती है, जिससे बच्चे पोशन प्राप्त करते हैं। ये समतापी होते हैं, अर्थार्थ, गर्म रुधिर वाले होते हैं। इनमें दो जोड़ी पात पाये जाते हैं, जो चलने, दोड़ने, प्रिक्षपर, चढ़ने, बिल में रहने, उड़ने या तेड़ने के लिए अनुकुलित होते हैं। स्टन्धारियों की तवचा विशिष्ट होती है, इस पर रुम पाये जाते हैं। रुम प्राणियों को गर्म रखते हैं, माना विस्तन्धारी है, लेकिन जन्तों में हमारी अपिक्षा अधिक रुम होते हैं। पाहे कन या कन पलफ पाये जाते हैं। जबड़े में विभिन प्रकार के दाथ पाये जाते हैं। हिरदे चार प्रकोष्ट काब होता है। श्रसन फेपनों द्वारा होता है। लिंग अलग-अलग होते हैं और निशेचन आंतरिक होता है। कुछ को छोड़कर ये सभी जरायूज होते हैं और परिवर्धन प्रतेक्ष्य होता है। उधारण जरायूज यानि मैक्रोपस यानि कंगारू टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स कैमिलस यानि उंट मकाका यानि बंदर रैट्स यानि चूहा कैनिस यानि कुत्ता फैलिस यानि बिल्ली एलिफस यानि हाथी एक्वुस यानि घोड़ा डेलिफिनस यानि सामान डॉल्फिन बैलेन इप्टेरा यानि ब्लू वेहल पैंध्रा टाइग्रिस यानि बाग पैंध्रा लियो यानि शेर क्या आप जानते हैं, पक्षियों के अध्यान से संबंदित जीव विग्यान की शाखा पक्षी विग्यान है शुतर मुर्ग, पैंग्वेन, एमू और कीवी ना उड़ सकने वाले पक्षी है सबसे बड़ी पक्षी शुतर मुर्ग है, जिसका अंड़ा भी सबसे बड़ा होता है आसमतापी बाहियोश में भी कहलाते है प्राणी जिन में शरीर का तापान नियत रखने के लिए सन्निहिद तापिस्थापी होता है समतापी कहलाते है मच्छ लार्वा का उन्बूलंग करने वाली मच्छी गेंबूसिया है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं हैमी का डेटा क्रमी की समान समंदरी जीवों का एक छोटा समो है जिनका संगठन अंगतंद रिस्तरगा होता है इनका शरीर, बेलनाकार तथा शुन्ड, कॉलर एवं वक्ष में विभाजित होता है संग का डेटा में वे प्राणी शामिल होते हैं जिनमें जीवन के अंध तक या प्रारंबिक भ्रोणिय जीवन के दोरान प्रिस्ट रच्चू बनी रहती है कशिरू की प्राणियों में प्रिस्टिय नलिकाकार, तंत्रिकारच्चू, करोटी, अधर्में स्थित हिर्दय और आहरनाल युक्त देहकोहा पाई जाती है कुछ कशिरू क्यों में जबड़े नहीं होते हैं, जैसे अनेथा, जबकि अधिकांश में जबड़े पाई जाते हैं, यानि नेधोस टोमेटा वर्ग, एमफीबिया, सरीशरिप, एवीज और इस्थन्धारी में दो जोड़ी पाथ पाई जाते हैं, और इस प्रकार इनको टेट्रापूढा समों में रखा गया है उभेचर, इस्थल तथा जल दोनों में रह सकते हैं उभेचर हिर्दय तीन प्रकोष्ट का मध्य व्रकक, व्रिक, बाहे कंकाल अनुपस्तित होता है इन में RBC सबसे बड़ी होती है, त्वचा नम होती है तथा इस पर मोटे शल्क पाई जाते हैं शुश्क एवं श्रंगित त्वचा सरीशरिप की विशेश्ता है सप्र में पाद अनुपस्तित होते हैं, मचली, उभेचर और सरीशरिप, असमतापी याने ठंडे रुधिरवाले होते हैं सरीशरिप असमतापी होते हैं, जिसका आर्थ है कि उनमें शरीर का तापान, नियंत्रित करने की प्रणाली नहीं होती है एवीज समतापी प्रानी हैं, जिनके शरीर पर पिच्च होते हैं, और उड़ने के लिए अग्रपात पंखों में रुपांतरित हो जाते हैं पक्षों में चार प्राकोष्ट वाला हिरते पाय जाता है स्तंधारियों का विशिष लक्ष्ण सात गृवा, केशिरूक, डायाफ्राम, स्तन ग्रंथी और त्वच्या पर रोम क्यु पस्तिती है, हिरते चार प्रकोष्ट का होता है स्तन ग्रंथियां रुपांतरित सुएद ग्रंथिया हैं स्तंधारियों में बिन्ना या बाहिकन पाय जाता है